नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, पिछली क्लास में हमने अपने फर्स्ट चैप्टर की exercise 1.1 है वो कंप्लीट कर ली है। तो आज इस क्लास के माध्यम से हम अपने फर्स्ट चैप्टर की exercise 1.2 करेंगे। अगर आज की क्लास आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अगर आप पिछली क्लास देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से पहली वाली क्लास भी एक बार जरूर देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो क्वेश्चन एक है इस प्रकार है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के रूप में हमें क्या करना है, व्यक्त करना है। और इसके अंदर हमसे पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे बात आई है अभाज्य गुणनखंड की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अभाज्य संख्या किसे कहते हैं, ठीक है। अभाज्य संख्या है ना, ऐसी संख्या होती है जो एक और स्वयं से विभाजित होती है, ठीक है। यानी कि वे संख्याएं अभाज्य संख्याएं कहलाती है जो कि किससे विभाजित होती है, एक तो एक से विभाजित होती है और स्वयं से विभाजित होती है। एग्जाम्पल के लिए माने तो एक है वो न तो भाज्य संख्या होती है और न ही अभाज्य संख्या होती है। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी होती है, वो होती है दो। ये दो देख लीजिए, एक ही से विभाजित होगी और क्या होगी, स्वयं से विभाजित होगी, यानी दो एक से होगी और दो दो से होगी। और ये सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, साथ ही एकमात्र सम संख्या जो कि क्या है आपकी अभाज्य संख्या है। ये बात आपको याद में रखनी है कि अभाज्य संख्या कौन सी होती है, वे संख्याएं जो स्वयं और एक से विभाजित होती है। सबसे छोटी अभाज्य संख्याएं दो होती है। एकमात्र जो अभाज्य संख्या और सम है वो कौन सी है, दो है, ठीक है। फिर आपकी अभाज्य संख्या कौन सी आती है, तीन आती है। तीन है वो किससे किससे विभाजित होगी, सिर्फ एक से होगी और तीन से होगी। फिर आती है पांच, इसी प्रकार यह क्रम चलता जाएगा सात, ग्यारह, तेरह, ठीक है। फिर इसके बाद में सत्रह, उन्नीस, तेईस, इस प्रकार ये चलती रहेगी। यानी आपको देख लेना है कि वे संख्या जो सिर्फ और सिर्फ किससे विभाजित होती है, एक से होती है और स्वयं से विभाजित होती है, ठीक है। जैसे सात है तो सात तो एक बार तो सात से हो जाएगा, ठीक है, और एक किससे होगा, एक से होगा, तो ये सात क्या होगा आपकी अभाज्य संख्या होगी। होपफुली आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगी कि अभाज्य संख्या कौन सी होती है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, एकमात्र सम जो अभाज्य संख्या है वो कौन सी है, ठीक है। तो ये बात होगी अभाज्य संख्या की। अब हमें क्या करना है, इन संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो यानी कि 140 है, ठीक है। 140 क्या आपकी एक सम संख्या देखने से हमें पता चल रहा है, ठीक है। तो इसको हमें क्या करना है, अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखना है, यानी हमें इन संख्याओं के रूप में लिखना है। इसको छोटे छोटे टुकड़े करने, वो भी किस रूप में, इनके रूप में, यानी ये संख्या इनमें आनी चाहिए, ठीक है। तो अब गुणनखंड करने के लिए आपको कुछ बातें वो भी ध्यान में रखनी है, यानी कि कोई संख्या दो से कब विभाजित होगी, तीन से कब होगी, पाँच से कब होगी, सात से कब होगी, ग्यारह से कब होगी, ये बातें भी आपको पता होना चाहिए। जैसे किसी संख्या के अंत में जीरो है, दो है, चार है, छः है, आठ है, तो ये क्या होगी आपकी दो से विभाजित होगी।
अगर किसी भी संख्या के अंत में जीरो है, दो है, चार है, छः है, आठ है, तो ये किससे विभाजित होगी? दो से होगी। जैसे आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन के अंत में कितना है? जीरो, तो यानी किससे विभाजित होगी? दो से होगी, ठीक है। इसके अंत में कितना है? छः है, तो यानी ये भी किससे होगी? दो से होगी। इसके अंत में इनमें से कोई संख्या नहीं है तो यानी ये दो से विभाजित नहीं होगी। इनमें भी इनसे कोई संख्या नहीं है तो यानी ये दो से विभाजित नहीं होगी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो दो से विभाजित कब होगी कोई संख्या? जब उसके अंत में जीरो, दो, चार, छः, आठ ये संख्याएं उसके अंत में हो, तब वो संख्या दो से विभाजित होती है। इसी प्रकार तीन से विभाजितता का नियम देखें तो अगर जो हमें संख्या दी गई है ना, उनका योग है वो तीन से विभाजित होना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आपको कोई संख्या दे दी एक सौ ग्यारह, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, तीनों का योग करेंगे। जो संख्या दी हुई है ना उनका हम योग करेंगे। जैसे एक प्लस एक प्लस एक, ये कितना हो गया? तीन। तो इसका योग कितना आया? तीन। क्या ये योग तीन से विभाजित है क्या? तब आप बोलोगे जी सर तीन के अंदर तीन का भाग जाएगा कितनी बार? एक बार। अगर ये योग इससे विभाजित हो गया तो यानी ये संख्या भी किससे? तीन से विभाजित होगी। एक सौ ग्यारह के अंदर आप तीन का भाग देंगे ना, ये तो कितनी बार जाएगा? सैंतीस बार जाएगा, ठीक है। कोई भी संख्या हो, सबसे पहले आपको क्या करना है, देखना है कि इसमें दो का भाग जाएगा, तीन का जाएगा, पाँच का जाएगा, सात का जाएगा, किसका जाएगा। तो दो का भाग जाएगा, हमें किससे पता चलेगा कि उस संख्या के अंत में क्या होगा? जीरो, दो, चार, छः और आठ। तीन का भाग जाएगा या नहीं जाएगा हमें कैसे पता चलेगा? हम क्या करेंगे, उन अंकों का क्या करेंगे, योग करेंगे। अगर उस योग के अंदर तीन का भाग चला गया तो यानी उस संख्या के अंदर भी क्या जाएगा, तीन का भाग जाएगा, ठीक है। ये तो दो और तीन की बात होगी। कोई संख्या पाँच से विभाजित होगी या नहीं होगी उसका हमें कैसे पता चलेगा? अगर संख्या के अंत में क्या हो, जीरो हो या पाँच हो। अगर किसी भी संख्या के अंत में क्या हो, जीरो हो या पाँच हो, तब वो संख्या किससे विभाजित होगी, पाँच से भी आपकी होगी, ठीक है। इनके बारे में हमको क्वेश्चन में आएगा तब इनके बारे में हम बात कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए अब अपने क्वेश्चन है वो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन इसका फर्स्ट का फर्स्ट है, हमें क्या करना है, एक सौ चालीस के अभाज्य गुणनखंड करने हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें किसके करने हैं, एक सौ चालीस के करने हैं। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या का देखना है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी होती है, दो होती है। इसके बाद में तीन, पाँच, सात, ये अभी मैं आपको बता चुका हूँ। तो हमें क्या करना है, सबसे छोटी संख्या से ट्राई करना है, देखना है क्या इसमें दो का भाग जा सकता है या नहीं जा सकता। तो अंत में क्या है, जीरो है। अगर जीरो, दो, चार, छः, आठ आ जाए तो यानी दो का भाग जा सकता है, तो इसके अंत में जीरो है तो यानी दो का भाग जाएगा। कितनी बार जाएगा, सत्तर बार। अब देखना है क्या सत्तर में भी दो का भाग जा सकता है क्या, हाँ जाएगा, क्योंकि इसके अंत में क्या है, जीरो है। तो इसके अंदर दो का भाग वो कितनी बार जाएगा, पैंतीस बार चला जाएगा। अब देखना है पैंतीस के अंदर दो का भाग जाएगा, नहीं जाएगा। तीन का भाग जाएगा, नहीं जाएगा। तीन का भाग का कैसे पता चलेगा, इन दोनों का योग कर लेंगे आठ, आठ के अंदर तीन का भाग नहीं जाता तो यानी इसमें भी नहीं जाएगा। इसके बाद में कौन सी संख्या, पाँच, क्या पाँच का भाग जाएगा, क्या जाएगा, कितनी बार जाएगा, सात बार जाएगा, क्योंकि पाँच गुणा सात कितना होता है? पैंतीस होता है। सात के अंदर किसका भाग जाता है? सात के अंदर तो सात का ही भाग जाएगा। तो यानी जहाँ पे भी लास्ट में एक आ जाता है वहाँ पे हमें क्या रुक जाना है, ठीक है। तो यानी कि जो 140 है उसके अभाज्य गुणनखंड वो कितने हो गए? तो इसको हम लिख देंगे दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात। अगर इन सभी को हम गुणा करेंगे तो मान अपना कितना आएगा? 140 आएगा। तो यानी कि हमें 140 को इस प्रकार टुकड़ों में लिखना है, इनके और हम खंड नहीं कर सकते, ठीक है। तो यानी कि 140 के अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए? दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आ गया। ये क्वेश्चन है दोस्तों काफ़ी इजी है, ठीक है। इसी प्रकार हमें सेकंड करना है। सेकंड कितना है? एक सौ छप्पन। लास्ट में छः आ रहा है, यानी जीरो दो चार छः आठ है, यानी दो का भाग जाएगा। तो दो का भाग कितनी बार जाएगा? पंद्रह में हम देंगे तो सात यानी चौदह, फिर एक बच्चा छः यानी सोलह के अंदर दो का भाग देंगे कितना हो गया? आठ, ठीक है। यानी कि एक सौ छप्पन में दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? अठहत्तर। ये तो आपको आता होगा भाग देना, ठीक है। इसके बाद में लास्ट में आठ है तो यानी दो का भाग और चला जाएगा। इस बार कितनी बार जाएगा ये? तीन और नौ, ठीक है, यानी उनचालीस बार जाएगा। अब हमें देखना है कि उनचालीस के अंदर किसका भाग जाएगा? दो का भाग जाएगा? नहीं जाएगा। दो के बाद में अभाज्य संख्या तीन आती है, तीन का जाएगा क्या? चलो चेक कर लेते हैं। अंकों का योग कितना है? तीन और नौ बारह। बारह के अंदर तीन का भाग जा रहा है, यानी इसमें भी तीन का भाग जाएगा। कितनी बार जाएगा? तीन का भाग तीन में एक बार गया और नौ में कितनी बार गया? तीन बार गया। अब कितना बचा? तेरह। तेरह के अंदर तो सिर्फ और सिर्फ आपका तेरह का भाग जाएगा। तो आंसर अपना यहाँ पे कितना आ गया? एक आ रह गया, ठीक है। जहाँ पे भी अपना एक आ जाता है ना, आगे हमें उसके गुणनखंड और नहीं करने होते हैं। तो यानी जो आपके एक सौ छप्पन है, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ इसका आंसर, ठीक है। ये आपको नीचे एक लाइन छोड़ के आराम से लिख देना है। एक सौ छप्पन के जो अभाज्य गुणनखंड वो कितने हो गए? दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तेरह। ये क्या हो जाएगा? इसका अपना आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार आपको ये इसका तीसरा पार्ट करना है। तीसरे में क्या दे रखा है? अड़तीस पच्चीस, ठीक है। इसके अभाज्य गुणनखंड करने। सबसे पहले देखना है कि दो का भाग जाएगा नहीं जाएगा, क्योंकि जीरो दो चार छः आठ नहीं है। तीन का जाएगा क्या? चलिए इन अंकों का योग करते हैं। आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह में दो जोड़ा कितना गया? तेरह। तेरह के अंदर हमने पाँच जोड़ा अठारह, अठारह के अंदर तीन का भाग जाता है ना, कितनी बार जाता है? छह बार, यानी इस संख्या के अंदर तीन का भाग आपका पूरा पूरा जाएगा। तो चलिए तीन का भाग दे देते हैं। तीन का भाग तीन में एक बार गया, आठ में कितनी बार गया? दो बार, कितना बच गया? दो। आगे से हमने दो उतार लिया यानी बाईस, बाईस के अंदर तीन का भाग कितनी बार जाएगा? सात बार, यानी इक्कीस। फिर एक बचा, एक के आगे हमने पांच उतार लिया यानी पंद्रह, पंद्रह के अंदर तीन का भाग कितनी बार जाएगा आपका? पांच बार जाएगा। यानी कि इस संख्या के अंदर हम तीन का भाग देंगे कितनी बार जाएगा? बारह सौ पिचहत्तर बार जाएगा। अब देखते हैं इसके अंदर दो का भाग जाएगा क्या? नहीं जाएगा। तीन का भाग चलिए देख लेते हैं, ये कितना है? तीन और ये कितना? सात, दस और पाँच पंद्रह।
पंद्रह के अंदर तीन का भाग जाता है कितनी बार? पाँच बार, यानी इस संख्या में भी तीन का भाग चला जाएगा, ठीक है। तो कितनी बार जाएगा चलिए देख लेते हैं। बारह के अंदर तीन का भाग कितनी बार गया? चार बार गया, ठीक है। इसी प्रकार सात में कितनी बार जाएगा? दो बार, एक कैरी हो गया, यानी यहाँ पे कितना बन गया? पंद्रह, ठीक है। ये काम आपको रफ में करना है भाग देने वाला, यहाँ पे तो आपको डायरेक्ट ही मान रखना है। तो पंद्रह के अंदर तीन का भाग कितनी बार जाएगा? पाँच बार। तो यानी जो अपना मान आ गया वो कितना आ गया? चार सौ यहाँ पे पच्चीस आ गया, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे देखना है कि किसका भाग जाएगा, दो का भाग नहीं जाएगा, तीन का जाएगा क्या देख लेते हैं। छः पाँच ग्यारह, ग्यारह के अंदर तीन का भाग नहीं जा रहा, तो यानी संख्या में भी तीन का भाग नहीं जाएगा। तो कितने का जाएगा? तीन के बाद में अभाज्य संख्या पाँच, तो पाँच का भाग जाएगा क्योंकि लास्ट अंक क्या है यहाँ पे पाँच है। तो चलिए पाँच का भाग दे देते हैं। बयालीस के अंदर पाँच का भाग देंगे तो आठ बार जाएगा क्योंकि आठ पंजो चालीस होता है, दो बच गया तो यानी यहाँ पे कितना हो जाएगा? पच्चीस, पच्चीस के अंदर पाँच का भाग कितने बार जाएगा? पूरा आपका पाँच बार जाएगा। तो यानी ये कितना आ गया? पिचासी आ गया। अब पिचासी के अंदर किसका भाग चला जाएगा? पाँच का भाग और जाएगा, कितनी बार जाएगा चलिए देख लेते हैं। पाँच का भाग आठ में एक बार गया, कितना बच गया? तीन, ठीक है। तीन के आगे हमने पाँच उतार लिए थे, कितना हो गया आपका? पैंतीस। पैंतीस के अंदर पाँच का भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका? सात बार जाएगा। तो यानी यहाँ पे पिचासी के अंदर हम सात का भाग देंगे, कितना आ गया आपका? सत्रह आ गया। अब सत्रह के अंदर सिर्फ और सिर्फ सत्रह का भाग जाएगा, कितनी बार? एक बार। तो यानी कि जो आपकी संख्या दी गई है अड़तीस सौ पच्चीस जो हमें संख्या दी गई है उसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए? तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा सत्रह। ये क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार आपको ये नेक्स्ट दोनों क्वेश्चन वो करनी। अगला हमें कितना दे रखा है? पाँच हजार पाँच दे रखा है। दो का भाग देखने से पता चल गया नहीं जाएगा, फिर किसका जाएगा? तीन का। दोनों अंकों का सभी अंकों का योग तीन से विभाजित है क्या? दस के अंदर तीन का भाग जाएगा? नहीं जाएगा, तो यानी संख्या में भी तीन का भाग नहीं जाएगा। इसके बाद में अगले अभाज्य संख्या पाँच, यानी पाँच का भाग जाएगा। कितनी बार गया? इसमें एक बार गया जीरो जीरो, इसमें भी एक बार गया, यानी कितना आ गया? एक हजार एक आ गया। अब इस संख्या के अंदर किसका भाग जाएगा? पाँच का जाएगा? नहीं जाएगा। पाँच के आगे वाली अभाज्य संख्या कितनी होती है? सात। तो चलिए इसमें सात का भाग हम रफ के अंदर देख के देख लेते हैं कि सात का भाग जाएगा या नहीं जाएगा। तो सात का इसके अंदर हम भाग देंगे तो एक बार गया सात, फिर तीन यानी तीस, सात चौ कितना होता है? अट्ठाईस, कितना बच गया? दो, आगे से हमने एक उतार लिया, तीन इसके अंदर भाग कितना गया? सात बार पूरा गया। तो यानी अगर इसके अंदर हम सात का भाग देंगे तो मान कितना आता है? एक सौ तियालीस, यानी सात का भाग गया और मान कितना आ गया आपका? एक सौ तियालीस आ गया। अब एक सौ तियालीस के अंदर किसका भाग जाएगा? एक सौ तियालीस के अंदर आप ग्यारह का भाग दे सकते हैं क्योंकि सात के बाद अभाज्य संख्या कौन सी है? ग्यारह। तो ग्यारह का भाग दे के देखना है, ग्यारह, ग्यारह का भाग इसमें चला जाएगा, ग्यारह कम ग्यारह, फिर तीन बच गया, यहाँ पे तीन है, तैंतीस के अंदर ग्यारह का भाग कितनी बार गया? तीन बार, यानी कि ग्यारह का भाग एक सौ तियालीस के अंदर तेरह बार जाएगा। तेरह के अंदर तो सिर्फ और सिर्फ तेरह का ही जाएगा, तो यहाँ पे मान कितना आ गया?
एक आ गया। तो यानी कि जो आपका पाँच हजार पाँच है, इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गई, पाँच गुणा सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह। ये क्या हो जाएगा, इसका फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है ना उसको करना है। ये कितने है, सात हजार चार सौ गुण तीस। क्या इसमें दो का भाग जाएगा, नहीं जाएगा, क्योंकि अंत में आपका जीरो दो तीन वो नहीं है, ठीक है। तीन का भाग जाएगा क्या, देख लेते हैं। सात चार ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह नौ बाईस, बाईस के अंदर तीन का भाग नहीं जाता तो इसमें भी तीन का भाग नहीं जाएगा। फिर पाँच, पाँच का भाग नहीं जाएगा, सात का भाग आप देखकर देख लीजिए, सात का भी नहीं जाएगा। ये क्वेश्चन आपको थोड़ा सा याद रखना है। याद क्यों रखना है कि इसके अंदर दो संख्याओं का भाग जाएगा, वो किस किस का जाएगा, एक तो आपका सत्रह का भाग जाएगा, ठीक है, और एक किसका जाएगा, उन्नीस का जाएगा। डायरेक्ट आपको यहाँ पे क्या करना है, सत्रह का भाग देना है। इस संख्या के अंदर आपको क्या करना है, सत्रह का भाग देना है। आपको रफ में देके चेक कर लेना है, ठीक है। ये आपका क्या है, चौहत्तर गुण तीस, सत्रह का भाग देंगे तो सत्तर चौकू क्या होता है, अड़सठ होता है। अड़सठ लिख लिया, कितना बच गया, छः और दो बासठ। सत्रह का सत्रह, सत्तर दो चौंतीस, सत्तर क्या होता है आपका इक्यावन, इक्यावन। फिर यहाँ पे कितना बच गया, ग्यारह और नौ, ठीक है। सत्रह के पहाड़ा में एक सौ उन्नीस कितनी बार बोलने पे आता है आपका, सात बार बोलने पे आता है। तो यानी इसका मान है वो सत्रह का भाग देने पे कितना आ गया, चार सौ सैंतीस, इसका क्या आ गया आपका मान आ गया। अब इसी प्रकार ये चार सौ सैंतीस है, इसके अंदर हम भाग देकर देखेंगे, दो का नहीं जाएगा, तीन का भी नहीं जाएगा, पाँच का भी नहीं जाएगा, ग्यारह का नहीं जाएगा, तेरह का नहीं जाएगा। ये मान किस किसका भाग जाएगा, इसके अंदर उन्नीस का भाग जाएगा, ठीक है। देखते हैं इसके अंदर उन्नीस का भाग देकर कितनी बार जाता है आपका, गुन्नी का गुन्नी गुन दोनों क्या होता है, ये आपका अड़तीस, फिर पाँच और सात गुनती, ये कितना होगा यहाँ पे सत्तावन। तो यानी इसके अंदर उन्नीस का भाग जाएगा, वो भी आपके कितनी बार जाएगा, आंसर कितना आ रहा है तेईस, ठीक है। इसके बाद में ये तेईस है, तेईस के अंदर सिर्फ और सिर्फ तेईस का भाग जाएगा, तो यानी कितना आ गया एक। जहाँ पे भी आपका एक आ जाता है यानी वो संख्या क्या हो जाती है, इसके गुणनखंड हो जाती है। यानी सात हजार चार सौ गुण तीस के जो गुणनखंड होंगे ना, सात हजार चार सौ उनतीस के जो गुणनखंड होंगे वो हो जाएंगे सत्रह गुणा उन्नीस गुणा तेईस। ये क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। इसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है क्योंकि छोटी संख्याओं का भाग इसके अंदर नहीं जा रहा है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर एक हो गया। चलिए बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। और इसकी हमें जांच भी करनी है कि दो संख्याओं का जो गुणनफल होता है ना वो एचसीएफ गुणा एलसीएम के बराबर होता है। और इसके अंदर हमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, इनमें हमें क्या करना है, दोनों क्वेश्चन, ये तीनों क्वेश्चन है इसके दो दो पार्ट है, यानी इन दोनों को हमें क्या करना है, पहले एचसीएम निकालना है और एचसीएफ निकालना है, फिर इन दोनों संख्याओं को गुणा करना है और एलसीएम और एचसीएफ है उन दोनों का हमें भी क्या करना है, गुणा करना है और देखना है क्या दोनों बराबर है या नहीं, किस प्रकार करना है। चलिए हम क्वेश्चन वो कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, छब्बीस के अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर दो का भाग जाएगा कितनी बार, तेरह बार। तेरह के अंदर तेरह का भाग जाएगा कितनी बार, एक बार। यानी छब्बीस के अभाज्य गुणनखंड यानी दो गुणा तेरह। यह अभाज्य गुणनखंड किस प्रकार निकालने हुआ मैं आपको फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने आपको बता दिया, तो यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी प्रकार ये आपको इक्यानवे है, इसके अभाज्य गुणनखंड निकाल लेने। इसके अंदर दो का भाग नहीं जाएगा, तीन का भाग दस के अंदर नहीं जाता है तो यानी इसमें भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर किसका भाग जाएगा आपका, सात का भाग जाएगा, वो भी कितनी बार, तेरह बार। और तेरह के अंदर किसका भाग जाएगा ये आप जानते हैं कि तेरह के अंदर सिर्फ और सिर्फ तेरह का भाग जाएगा। तो यानी जो इक्यानवे है इसके अभाज्य गुणनखंड वो कितने हो गए, सात गुणा तेरह। अब बात आती है एलसीएम और एफ सी एच सी एफ, ठीक है, यानी कि लोएस्ट कॉमन फैक्टर और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ये मल्टीपल होता है, ये कॉमन फैक्टर होता है, ठीक है। एलसीएम के अंदर हम क्या करते हैं कि इन दोनों में से कौन सी संख्याएं हैं जो जो इन दोनों में आ रही है वो हमें सभी लेनी होती है, कॉमन को एक बार लेना होता है। और एचसीएफ के अंदर क्या करते हैं, इन दोनों में से हम कॉमन संख्या लेते हैं। किस प्रकार, जैसे मान लीजिए पहले में इसका एचसीएफ निकाल लेते हैं। एचसीएफ के अंदर क्या करते हैं, इन दोनों में से कॉमन संख्या लेते हैं। कॉमन यानी इनमें क्या है, तेरह है इसके अंदर, इसमें भी तेरह है, तो वो भी क्या हो जाएगा अपना एचसीएफ हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। अगर इन दोनों में कोई भी संख्या कॉमन नहीं होती तब अपना एचसीएफ क्या हो जाता है, एक हो जाता है, ठीक है। अब हम एलसीएम किस प्रकार निकालेंगे, एलसीएम एलसीएम में देखेंगे जो संख्या कॉमन है यानी तेरह और तेरह यहाँ पे भी आ रही है, तो इसको हम क्या कर देंगे, एक बार ही लिखेंगे, क्योंकि तेरह यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, हमने एक बार लिख दिया। इसके बाद में कौन कौन सी संख्या बच गई वो आप सभी लिख दीजिए। जैसे यहाँ पे दो बच गया तो हमने गुणा में दो लिख दिया, और यहाँ पे क्या बच गया आपका सात रह गया, तो इसको भी हमने लिख दिया। तो यानी कि एचसीएफ तो आपका कितना आ गया इसके अंदर, तेरह आ गया, और एलसीएम है वो कितना आ गया आपका दो, तेरह गुणा दो गुणा सात, ये इसका क्या आ गया, एलसीएम आ गया। ये तो इसका एलसीएम और एचसीएफ हमने निकाल लिया। आगे हमें ये भी बोला गया है कि हमें क्या करना है, बताना है कि इन दोनों संख्याओं का जो गुणनखंड है ना, ठीक है, यानी कि 26 और इक्यानवे, इन दोनों का जो गुणा करने पे जो मान आएगा ना, वही मान किसका आएगा, एलसीएम गुणा एचसीएफ का आएगा। तो इन दोनों को गुणा कर लेंगे और एलसीएम और एचसीएफ को गुणा करेंगे। ये कितना है, एचसीएफ तो आपका कितना है तेरह, तो हमने तेरह लिख दिया। इसके बाद में ये एलसीएम लिख देंगे तेरह गुणा दो गुणा सात, ठीक है। हमें क्या करना है, एक साइड तो इन दोनों संख्याओं का गुणा करना है, एक साइड हमें एलसीएम और एचसीएफ का गुणा करना है। इन दोनों का हम गुणा करेंगे, ये आप देख लीजिए, इनका हम गुणा कर लेते हैं तो ये कितना हो जाता है, तेरह का गुणा तेरह से करते हैं तो एक सौ उनहत्तर होता है, और दो का गुणा चौदह से करते हैं, सात से करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चौदह। इन दोनों को आपको क्या करना है, गुणा कर लेना है। इससे के अंदर आपके जो कैलकुलेटिव पार्ट है ना वो ज़्यादा है, यानी कैलकुलेशन आपको करनी रहेगी, ठीक है। इन दोनों का गुणा करेंगे और इनका गुणा करेंगे, मान है वो आपका एक ही आएगा, वो क्या आ जाएगा तेईस सौ छियासठ आ जाएगा। इनका गुणा करने पे भी तेईस सौ छियासठ आएगा और इसका गुणा करने पे भी आपका क्या आ जाएगा तेईस सौ छियासठ आएगा। ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा।
हमें ये तो बोला गया इसका क्या करना है, एलसीएम और एचसीएफ निकालना है, वो हमने यहाँ पे निकाल लिया। फिर हमें क्या करना है, दोनों संख्याओं का गुणा करना है और एक साइड में एलसीएम गुणा एचसीएफ करना है। तो ये क्या मान बराबर आते हैं क्या? जी हाँ, ये दोनों मान क्या है आपके बराबर है। तो ये क्या हो जाएगा आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार आपको ये सेकंड क्वेश्चन है वो करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, 510 है, इसके अभाज्य गुणनखंड करनी है और जो आपको बांड में दे रखा है इसके आपको अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो किस प्रकार करेंगे, इसके अंदर दो का भाग जाएगा तो दो का भाग दे देंगे। पाँच के अंदर दो का भाग दो बार गया, एक बचा। ग्यारह के अंदर दो का भाग पाँच बार गया, फिर एक बचा। दस के अंदर दो का भाग कितनी बार जाएगा आपका, पाँच बार जाएगा। तो यानी कितना आ गया, पाँच सौ दो सौ पचपन आ गया। इसके अंदर दो का भाग नहीं जाएगा, तीन का भाग जाएगा क्या, चलिए चेक कर लेते हैं। दो और पाँच सात और बारह, बारह के अंदर तीन का भाग जाता है तो यानी इसमें भी तीन का भाग जाएगा। कितनी बार जाएगा चलिए देख लेते हैं। पच्चीस के अंदर तीन का भाग कितनी बार जाएगा, आठ बार। यहाँ से एक बच गया, पंद्रह में तीन का भाग है पाँच बार। ये कितना आ गया आपका पिचासी। पिचासी के अंदर पाँच का भाग कितनी बार जाएगा, सत्रह बार। और सत्रह के अंदर सत्रह का ही भाग जाएगा कितनी बार है, एक बार। यानी जो पाँच सौ दस है इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हैं, दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह। ठीक है, इसी प्रकार आपको इसके अभाज्य गुणनखंड करनी है। लास्ट अंक देखना है, दो का भाग जा रहा है क्या, चलिए दो का भाग जा रहा है तो दो का दे देंगे। कितने बार गया, नौ के अंदर चार बार गया, आठ हो गया, एक बच्चा। बारह के अंदर दो का भाग कितने बार गया, छः बार, यानी छियालीस। फिर दो का भाग जाएगा कितनी बार जाएगा, तेईस। और तेईस के अंदर तो खुद का ही भाग जाएगा, वो भी कितने बार जाएगा आपका, एक बार जाएगा। तो यानी कि जो बानवे है इसके अभाज्य गुणनखंड आपके कितने हो गए, दो गुणा दो गुणा तेईस हो गए। ठीक है, अब हमें क्या करना है, एच सी एफ और एल सी एफ निकालना है। सबसे पहले इसका हम एच सी एफ निकाल लेते हैं। एच सी एफ यानी इन दोनों में से कौन सी संख्या है जो दोनों में आ रही है। यहाँ पे क्या है, दो है और यहाँ पे भी दो है, यानी दो है दोनों में कॉमन है, बाकी इन इनमें और कोई संख्या कॉमन है क्या, नहीं है। तो यानी कि एच सी एफ है वो कितना आ गया आपका, दो आ गया। कॉमन संख्या वही आपका क्या होता है, एच सी एफ होता है। इसी प्रकार इसका एल सी एम निकाल लेंगे। एलसीएम के अंदर जो कॉमन संख्या है ना उसको एक बार लिखना है, यानी यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे भी दो है, ठीक है, दोनों दोनों जगह, तो यानी आपको एक ही बार लिखना है। ये हमने एक बार लिख दिया, ठीक है। इसके बाद में जो बाकी संख्या है उन सभी को लिख देंगे। जैसे यहाँ पे तीन पाँच सत्रह है तो इसका गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह। इसी प्रकार यहाँ पे क्या रहेगा, ये तो कॉमन है यानी इसको तो हमने पहले एक बार लिख दिया है, बाकी क्या है दो गुणा तेईस, ये आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका एलसीएम निकाल लिया हमने, एचसीएफ निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, एलसीएफ और एचसीएम का गुणा करना है और दोनों संख्याओं का गुणा करना है। सेकंड स्टेप क्या है आपकी, दोनों संख्याओं का गुणा करना है। ये लीजिए हमने दोनों संख्याओं का गुणा कर दिया। बराबर में हमें क्या करना है, एलसीएम गुणा एचसीएफ करना है। तो यहाँ पे एचसीएफ इन दोनों को किसी को आप पहले बाद में लिख दीजिए, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, गुणा के अंदर है। तो एचसीएफ आपका कितना आया है, दो आया, ये तो हमें पता है।
एलसीएम अपने कितना निकाला है, ये दो गुणा तीन, तो ये लीजिए दो गुणा तीन, फिर कितना है गुणा पाँच है पाँच, इसके बाद में सत्रह गुणा दो गुणा तेईस, ये क्या आपका एलसीएम लिख दिया हमने, एचसीएफ लिख दिया। ये तो क्या आपका एचसीएफ है और ये क्या आपका एलसीएम हो गया। अब इन दोनों संख्याओं का गुणा करेंगे, तो गुणा करने के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों को गुणा कर देते हैं। बानवे का गुणा में क्या करना है, इक्यावन से करना है, तो ये कितना आ जाएगा आपका दो। इसको करेंगे नौ और पाँच दस उन्नीस का एक, फिर एक कैरी होगा, ये पैंतालीस एक छियालीस, यानी ये कितना आ रहा है छियालीस बानवे बीस, यानी छियालीस हज़ार नौ सौ बीस है वो आपका क्या आ रहा है, इसका मान आ रहा है। इन दोनों को गुणा करेंगे, अगर इन सभी को भी हम गुणा करेंगे तो ये भी कितना आएगा आपका छियालीस नौ सौ बीस आएगा। ये आप गुणा करके चेक कर लीजिए यही मान आ रहा है या नहीं आ रहा है, कहीं कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक तो नहीं है। तो आपका क्या आएगा, दोनों तरफ मान है वो इक्वल आना चाहिए। अगर ये मान इसके इक्वल नहीं आ रहा है तो यानी कहीं ना कहीं आपके कैलकुलेशन या इस गुणनखंड के अंदर आपका कोई ना कोई मिस्टेक है। अगर दोनों मान समान है तो यानी कि आपका मान है वो सही आ रहा है। तो ये आपका इसका सेकंड क्वेश्चन हो गया। इसी प्रकार हम इसका क्वेश्चन नंबर तीन है वो करते हैं। सौ छत्तीस है और चौपन है, इसके अभाज्य गुणनखंड करते हैं। इसके अंदर दो का भाग चला जाएगा क्योंकि लास्ट के अंदर छः है तो दो का भाग हमने दे दिया, तीन के अंदर एक बार गया, एक बच गया यानी तेरह, तेरह के अंदर छः बार जाएगा क्योंकि बारह तक जाएगा, फिर एक बच गया, सोलह के अंदर कितनी बार जाएगा, आठ बार जाएगा। फिर यहाँ पे क्या आ रहा है आपका आठ आ रहा है, यानी इसके अंदर भी दो का भाग जाएगा, कितनी बार जाएगा आठ और चार, ये चौरासी। इसके अंदर भी दो का भाग चला जाएगा, कितनी बार आपका चार और दो, फिर दो का भाग जाएगा कितनी बार इक्कीस बार, इक्कीस में तीन का भाग जाएगा कितनी बार सात बार, सात में किसका भाग जाएगा सिर्फ सात का जाएगा कितनी बार एक बार। यानी कि जो तीन सौ छत्तीस है इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, दो गुणा दो गुणा, ये दो है वो चार बार है, कहीं पे आप मिस्टेक से कम ज़्यादा ना लिख दीजिए, ठीक है। तीन गुणा सात, ये इसका क्या हो गया अभाज्य गुणनखंड हो गया। इसी प्रकार चौपन, चौपन के अंदर किसका भाग जाएगा, दो का भाग जाएगा कितनी बार सत्ताईस बार, सत्ताईस में तो हमें पता है तीन का भाग जाता है कितनी बार नौ में, ठीक है। इसी प्रकार नौ के अंदर तीन का भाग तीन बार और तीन के अंदर तीन का भाग कितनी बार जाएगा एक बार जाएगा। तो यानी कि जो आपका संख्या चौपन है इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन। अब हम क्या करेंगे, इसके एचसीएफ और एलसीएम निकालेंगे। एचसीएफ निकालने के लिए तो हमें पता है कि दोनों में से कॉमन संख्या हमें देखनी है, तो कॉमन संख्या क्या है, यहाँ पे भी दो आ रहा है एक, यहाँ पे भी दो आ रहा है, यानी एक तो दो कॉमन हो गया, और यहाँ पे भी एक तीन है और यहाँ पे भी एक तीन है, यानी दोनों में तीन भी कॉमन है, वो भी हमने यहाँ पे लिख दिया। तो यह तो आपका एचसीएफ कितना हो गया तीन गुणा दो छः आ गया, ठीक है। इसी प्रकार इसका हम एलसीएम निकाल लेंगे।
एलसीएम निकालने के लिए कॉमन संख्या उसको एक ही बार लिखेंगे, जैसे दो यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है, तो इसको हम एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। और इसी प्रकार आगे क्या बच गया, दो बच गया, दो बच गया, दो और फिर सात है, यानी गुणा दो गुणा दो गुणा दो, तीन बार दो है ये लिख दिया, सात लिख दिया, ठीक है। ये तीन यहाँ पे भी कॉमन है और यहाँ पे भी कॉमन है, तो इसको तो हम क्या करेंगे, एक ही बार लिखेंगे। इसके बाद ये तीन बच गया, ये तीन बच गया, इन दोनों को लिख देंगे तीन गुणा तीन। इनका आप गुणा कर लीजिए, वही क्या हो जाएगा आपका एलसीएम हो जाएगा। तो चलिए इनको गुणा करते हैं, दो का गुणा दो से चार, चार का गुणा दो से आठ, आठ का गुणा दो से कितना हो गया आपका सोलह हो गया, ठीक है। इसी प्रकार तीन का गुणा किससे, तीन से नौ, नौ का गुणा तीन से सत्ताईस, तो ये आपका कितना हो जाएगा सोलह गुणा सात गुणा सत्ताईस, ठीक है। आगे आप और कैलकुलेशन कर लीजिए तो ये आपका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। अब इसके नेक्स्ट स्टेप हम क्या करते हैं, दोनों संख्याओं का गुणा, संख्या कौन कौन सी है, तीन सौ छत्तीस गुणा चौपन, इनका गुणा और एक साइड में क्या होता है आपका एच सी एफ गुणा एल सी एम होता है। तो एच सी एफ तो दोस्तों यहाँ पे कितना है आपका छः, एल सी एम कितना है सोलह गुणा सात गुणा सत्ताईस। अब आपको क्या करना है, इन दोनों को क्या कर लेना है, गुणा कर लेना है और दोनों तरफ मान है वो क्या आना चाहिए, बराबर आना चाहिए। जब इन दोनों संख्याओं को हम गुणा करेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका अठारह हजार एक सौ चौवालीस आ जाएगा। मैं दोस्तों गुणा करके नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा टाइम लगेगा और गुणा करना आपको आता भी है। इन दोनों का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस आएगा। इसी प्रकार इनका भी हम गुणा करेंगे ना तो मान अपना कितना आएगा, अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस आएगा। आप गुणा करके चेक करिए कि ये मान आ रहा है या नहीं आ रहा है, कहीं कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक तो हमने नहीं किया, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका सेकंड क्वेश्चन हो गया। चलिए करते हैं हम क्वेश्चन नंबर तीन को। क्वेश्चन नंबर तीन है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एच सी एफ और एल सी एम है वो हमें निकालना है। क्वेश्चन नंबर दो के अंदर तो हमने एल सी एम और एच सी एफ निकाला था, वहाँ पे हमें दो दो संख्या दी गई थी, ठीक है। यहाँ पे हमें तीन संख्या दी गई है, इन तीनों का हमें क्या करना है, एल सी एम और एच सी एफ निकालना है, वो भी अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। तो तरीका वही रहेगा, इन तीनों के सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। बारह का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, क्या करेंगे, दो का भाग देंगे कितनी बार गया, छः बार, छः के अंदर दो का भाग देंगे तीन बार, और तीन के अंदर एक का भाग कितनी बार चला जाएगा, तीन के अंदर तीन का भाग कितनी बार चला गया, एक बार। यानी जो बारह है इसके अभाज्य गुणनखंड कितने आपके, दो गुणा दो गुणा तीन। ये हमने फर्स्ट और क्वेश्चन सेकंड है वो पूरा मैंने आपको डिटेल से बता दिया, तो यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी अभाज्य गुणनखंड निकालने में। पंद्रह के अंदर दो का भाग नहीं जाएगा, तीन का जाएगा कितनी बार, पाँच बार, और पाँच के अंदर आपका पाँच का भाग जाएगा एक बार। यानी जो पंद्रह है इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, तीन गुणा पाँच, ठीक है। इसी प्रकार आप यहाँ पे इक्कीस का निकाल लीजिए।
इक्कीस का अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए इसके अंदर तीन का भाग जाएगा सात बार, और सात के अंदर किसका भाग जाएगा आपका, सात का ही भाग जाएगा, वो भी कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, ठीक है। तो यानी इक्कीस है, इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, तीन गुणा सात हो गए। अब हमें क्या करना है, एच सी एफ निकालना है और एल सी एम निकालना है। एच सी एफ निकालना है वो किस प्रकार निकालते हैं आपको पता है कि इनमें से कॉमन संख्या देखनी है। कॉमन यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे भी तीन है। अगर सभी में कॉमन है तब तो वो लिख देंगे, यानी क्या यहाँ पे तीन है, तीन आंसर हो जाएगा। अगर इनमें कॉमन कोई भी संख्या नहीं होती तब एच सी एफ क्या हो जाता है, एक हो जाता है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। एल सी एम निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो कॉमन संख्या है ना उसको तो हमने एक बार लिख दिया ना, यानी इन तीनों को तो हमने एक बार लिख दिया, तो यानी कि एक ही बार यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। अब इन तीनों को हम और कहीं पे भी नहीं लिखेंगे, सिर्फ और सिर्फ कॉमन संख्या उसको एक बार लिखेंगे। बाकी क्या बच गया यहाँ पे, क्या बचा दो गुणा दो, तो लीजिए दो गुणा दो, यहाँ पे क्या है आपका पाँच है और नीचे वाले में मान कितने हैं, सात है, ठीक है। इन सभी को हम गुणा कर लेंगे तो तीन का गुणा दो से छः, फिर बारह, फिर ये साठ, साठ का गुणा हम सात से करेंगे तो कितना आ जाएगा चार सौ बीस, सात से बयालीस होता है, तो यानी चार सौ बीस इसका क्या हो जाएगा आपका एलसीएम हो जाएगा। ये आपका इसका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। इसी प्रकार आपको ये सेकंड क्वेश्चन करना है। सेकंड क्वेश्चन के अंदर दोस्तों एक बात आप ध्यान दीजिए कि हमें क्या करना है, अभाज्य गुणनखंड करने हैं और इसके अंदर में पहले से अभाज्य दे रखे हैं। कैसे, सत्रह भी एक अभाज्य संख्या होती है, ठीक है, तेईस भी अभाज्य संख्या होती है और उनतीस भी एक अभाज्य संख्या होती है। तो ये तो हमें पहले से दे रखा है इसके अभाज्य गुणनखंड क्या करने, तो हम डायरेक्ट मान निकाल लेते हैं। एच सी एफ निकालना है सबसे पहले तो हमें, तो एच सी एफ तो कोई भी संख्या इनमें कॉमन नहीं है, तो एच सी एफ तो क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। एल सी एम जो इसका बच जाता है यानी सत्रह गुणा तेईस गुणा इन्हीं संख्याओं को हम क्या करते हैं, गुणा कर देते हैं, तो वो क्या हो जाएगा आपका एलसीएम आ जाएगा। एलसीएम इन तीनों को गुणा कर लीजिए और गुणा करने पे जो आपका मान आएगा ना वो क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो ये कितना आएगा आपका ग्यारह हजार तीन सौ उनचालीस आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन दोस्तों मैं करके नहीं बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, टाइम खराब करने से कोई भी मीन्स नहीं है, ये आपको आता है, आप class 10 के अंदर है, ठीक है। इसी प्रकार आपको क्वेश्चन नंबर तीन करना है। इन सभी का अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए। आठ का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो का भाग जाएगा चार बार, फिर दो का भाग जाएगा दो बार और दो का भाग जाएगा एक बार। तो आठ के अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, दो गुणा दो गुणा दो। इसी प्रकार नौ का कर लीजिए, दो का भाग नहीं जाएगा इसके अंदर, तीन का जाएगा तीन बार, तीन के अंदर तीन का भाग जाएगा तो एक बार। तो नौ के जो अभाज्य गुणनखंड वो कितने हो जाएंगे, तीन गुणा तीन। इसी प्रकार पच्चीस के कर लीजिए, पाँच का भाग जाएगा पच्चीस में, फिर पाँच का भाग पाँच के अंदर एक बार जाएगा, तो यानी जो पच्चीस है इसके बाद गुणनखंड भी कितने हो गए, पाँच गुणा पाँच। कोई भी संख्या या कोई भी मान यहाँ पे आपको कॉमन देखने को मिला है क्या, इनमें से कोई भी संख्या या मान कॉमन है क्या, तब आप बोलोगे सर इनमें से कोई भी संख्या वो आपकी कॉमन है नहीं है। तो यानी कि जो इनका एच सी एफ हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। एच सी एफ तो एक हो गया, तो एल सी एम कॉमन नहीं है तो यानी सारे के सारे हमें यहाँ पे लिखने पड़ेंगे। तो यानी इसके तीनों फैक्टर लिख दिए, इसके दोनों यहाँ पे लिख दिए और इसके यहाँ पे दोनों लिख दिए, पाँच गुणा पाँच। इनको आप गुणा कर लीजिए तो ये आठ, ये नौ, ये पच्चीस। आठ का गुणा पच्चीस से करते हैं तो कितना आता है दो सौ, दो सौ का गुणा नौ से करेंगे तो ये कितना आ जाएगा अठारह सौ। यानी कि जो इसका एलसीएम हो गया वो कितना हो गया आपका अठारह सौ हो गया। ये आपका क्वेश्चन नंबर तीन हो गया। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार आपका दिया गया है, इसके अंदर हमें एच सी एफ दिया गया है किस किस का, तीन सौ छः का और छः सौ सत्तावन है। इनका हमें क्या दिया गया है, एच सी एफ दिया गया है और इन दोनों का हमें क्या करना है, एलसीएम है वो निकालना है। ठीक है, तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन का हमें क्या करना है, एलसीएम निकालना है। तो दोस्तों एच सी एफ तो यहाँ पे हमें दिया गया है, एलसीएम हमें निकालना है, तो इसके हम अभाज्य गुणनखंड करके उस प्रकार इसका एलसीएम हम नहीं निकालेंगे। तो किस प्रकार निकालेंगे, तो हमने क्वेश्चन नंबर एक दो वहां पे हमने किया था कि जो पहली संख्या होती है, ठीक, पहली संख्या यानी जो संख्या होता है उनका गुणनफल, पहली संख्या और दूसरी संख्या इनका क्या होता है गुणनफल, ये किसके बराबर होता है, एलसीएम गुणा एचसीएफ। ये दोस्तों हमने पिछले क्वेश्चन के अंदर प्रूफ भी किया था कि दोनों संख्याओं का गुणनफल है वो एलसीएम गुणा एचसीएफ के बराबर होता है। किया था या नहीं किया था, हमने किया है। ठीक है, पहली संख्या आपकी कितनी है तीन सौ छः, दूसरी संख्या आपकी कितनी है छह सौ सत्तावन है। ठीक है, हमें क्या करना है, एलसीएम तो निकालना है और एचसीएफ कितना है, एलसीएम गुणा एचसीएफ हमें क्या दिया गया है, नौ दिया गया। एलसीएम निकालना है तो यानी बाकी मान आपका इस साइड आ जाएगा, यानी तीन सौ छः गुणा छः सौ सत्तावन बट्टे में कितना आ गया आपका नौ, बराबर क्या हो जाएगा आपका एलसीएम। ठीक है, देख लीजिए नौ इसमें से किसी को काटेगा क्या, इसके अंदर भाग जा सकता है, कितनी बार जाएगा सत्ताईस, ये तीन, ये छत्तीस, यानी नौ का भाग इसके अंदर जाएगा, कितनी बार जाएगा तीन बार जाएगा तीस में। ठीक है, कितना बच गया तीन, आगे कितना है छः, छत्तीस के अंदर नौ का भाग कितनी बार जाएगा चार बार जाएगा। तो यानी एलसीएम है वो किसके बराबर आ गया चौंतीस गुणा छः सौ सत्तावन। तो ये मान कितना आ जाएगा आपका बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस, जो कि क्या होगा आपका एलसीएम, यानी जो कि क्या आपका फाइनल आंसर है। यही तुमसे पूछा गया था, इसका एचसीएफ हमें दिया गया है और हमें एलसीएम निकालना था। एचसीएफ तो नौ दिया गया और एलसीएम कितना आ गया आपका बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। इन दोनों संख्याओं का आप गुणा कर लीजिए, आपका मान है यही आएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए संख्या छः की पावर n अंक जीरो पे समाप्त हो सकता है या नहीं हो सकता, ये हमें जांच करके बताना है। हमें दिया गया है कि छः की पावर n, n यहाँ पे क्या है प्राकृत संख्या है। प्राकृत संख्या का मीन्स क्या होता है, जो संख्याएं कहाँ से स्टार्ट होती है, एक से स्टार्ट होती है और कहाँ तक चलती है आपकी अनंत तक चलती है। हमसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पे n की जगह हम कौन सी संख्या रखें कि ताकि जो ये छः है ना यहाँ पे ये कोई संख्या कहाँ पे समाप्त हो, जीरो पे हो। जैसे छः की पावर हम एक रख देते हैं, यानी कि एन की जगह हम एक रखते हैं। छः की पावर एक का मतलब क्या है, छः। क्या ये जीरो पे समाप्त हुआ, क्या नहीं हुआ? तो अंतिम अंक यहाँ पे क्या है, छः। चलिए सेकंड रखते हैं, हम दो रख लेते हैं। छः की पावर दो, छः की पावर दो मीन्स छः गुणा छः यानी कितना हो गया, छत्तीस। क्या यहाँ पे यह संख्या जीरो पे समाप्त हुई? नहीं। किस किस पे समाप्त हुई है आपकी? ये छः पे समाप्त हुई है। अगली कोई भी संख्या मान लीजिए हमने तीन रख लिया, छः की पावर तीन, तो इसका अर्थ क्या है कि छः गुणा छः गुणा छः यानी दो सौ सोलह। तो क्या ये मान भी जीरो पे समाप्त हुआ, क्या नहीं हुआ? ये भी किस पे हुआ है, छः पे हुआ है। इसी प्रकार आप छः की पावर चार रख लीजिए, पाँच रख लीजिए। तो हमें यही तो पूछा गया है कि इन प्राकृत संख्या में से कौन सी संख्या हम रखें ताकि जो अंतिम अक्षर है वो क्या मिले, हमें जीरो मिले। यहाँ पे क्या मिल रहा है, छः मिल रहा है, तो हमें यहाँ पे क्या मिलना चाहिए, जीरो मिलना चाहिए। इसके लिए हमें यहाँ पे कौन सा मान है वो रखना होगा। तो इसके लिए एक नियम होता है जो आपको क्या ध्यान रखना होगा। किस प्रकार, जैसे कोई संख्या दस है, दस के हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो ये कितना होता है, दो गुणा पाँच होता है। दस का जो अंतिम अक्षर है वो क्या है आपका, जीरो है या नहीं है ना, ठीक। इसी प्रकार हम लीजिए सौ, सौ के अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच, आप करके देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे भी अंतिम अंक क्या है, जीरो, तो इसमें भी क्या आ रहा है, दो आ रहा है, पाँच आ रहा है। यानी कि अगर कोई भी संख्या का अंतिम अक्षर जीरो होता है या कोई संख्या जीरो पे समाप्त होता है ना, तो उसके अभाज्य गुणनखंड करने पे कम से कम एक बार दो और एक बार पाँच जरूर आएगा, ठीक है। कोई भी जो ऐसी संख्या, जैसे मान लीजिए आप तीस लिख लीजिए, चालीस लिख दीजिए, कोई भी संख्या लिख लीजिए, जैसे तीस के अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो गुणा तीन गुणा पाँच, ये छः गुणा पाँच तीस हो रहा है। तो यानी अगर कोई भी संख्या के अंत में जीरो है और उसके हम अभाज्य गुणनखंड करें तो अभाज्य गुणनखंड के अंदर कम से कम एक बार दो और पाँच जरूर आएगा। अगर उस संख्या के अंदर दो और पाँच आ रहा है ना, तभी वो संख्या जीरो पे समाप्त होगी, अदरवाइज वो संख्या जीरो पे समाप्त नहीं होगी, ठीक है। तो ये एक नियम है जो आपको ध्यान में रखना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपको ये बात किस प्रकार ध्यान रखनी है। ये तो सारा रफ कार्य था, मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि प्राकृत संख्या का अर्थ क्या होता है, एन का मान हमें किस प्रकार लिखना है और यहाँ पे हमें क्या प्राप्त होना चाहिए, किस प्रकार प्राप्त होना चाहिए, वो तो मैंने आपको बताया। यहाँ पे छः की जगह चार की पावर एन हो सकता है, बारह की पावर एन हो सकता है, दो की पावर एन हो सकता है, तरीका अपना वही रहेगा, इसको हमें किस प्रकार करना है, ठीक है। तो मैं एक लाइन लिख लेता हूं जो कि आपको ध्यान में रखना है। अगर कोई संख्या, अगर कोई संख्या जो मैंने आपको अभी ये समझाया ना वही लिख रहा हूं, अगर कोई संख्या जीरो पर, जीरो पर समाप्त होती है तो उसके अभाज्य गुणनखंड में, तो उसके अभाज्य गुणनखंड में कम से कम, कम से कम, अधिकतम तो कितनी भी बार आ सकता है, कम से कम एक बार, कम से कम एक बार दो गुणा पाँच होना ही चाहिए, होना ही चाहिए। ये बात आपको सबसे पहले लिखनी है और याद रखनी है। ये जैसे दस का मैंने बताया था दो गुणा पाँच, सौ का बताया था दो गुणा दो, पाँच गुणा पाँच, ठीक है। तो अगर कोई भी संख्या है वो जीरो पे समाप्त हो रही है ना, तो उसके अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो कितनी बार, एक बार तो कम से कम दो गुणा पाँच तो आना ही चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा कितनी भी बार आए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक बार तो यहाँ पे आना ही चाहिए, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, जो छः की पावर एन है ना, तो छः की पावर एन है, इसके अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे। तो छः के अभाज्य गुणनखंड कितना होता है, दो गुणा तीन, और इसकी पावर क्या है, एन है। हमने छः के जब अभाज्य गुणनखंड करे तो अभाज्य गुणनखंड में कितने मिले, दो गुणा तीन मिला, और हमें मिलना कितना चाहिए था, दो गुणा पाँच मिलना चाहिए था। अगर इस संख्या को हमें जीरो पे समाप्त करना है तो कितनी बार, दो गुणा पाँच एक बार तो आना चाहिए था, लेकिन क्या यहाँ पे दो गुणा पाँच एक ही बार आया है क्या, नहीं आया है। जब हमने छः का अभाज्य गुणनखंड करा तो हमें क्या मिला, दो गुणा तीन मिला, और मिलना क्या चाहिए था, दो गुणा पाँच कम से कम एक बार आना चाहिए था। तो ये मान यहाँ पे नहीं मिला, तो यानी इसका ये संख्या कभी भी जीरो पे समाप्त नहीं होगी। तो आगे इसको मैं और डिटेल से लिख देता हूँ। छः की पावर एन के अभाज्य गुणनखंड, छः की पावर एन के अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड दो गुणा तीन है, ठीक है। अर्थात इसके, अर्थात इसके अभाज्य गुणनखंड में, अर्थात इसके अभाज्य गुणनखंड में कम से कम एक बार, एक बार दो तो है, दो तो है, लेकिन, लेकिन पांच नहीं है, क्योंकि दोनों आना चाहिए, दो भी आना चाहिए, पांच भी आना चाहिए, कम से कम दो तो एक बार आ गया, पांच नहीं है, तो पांच नहीं है। इसलिए क्या होगा, इसलिए, इसलिए छह की पावर एन किसी भी प्राकृत संख्या के लिए, छह की पावर एन किसी भी प्राकृत संख्या के लिए, किसी भी प्राकृत संख्या के लिए जीरो पर, जीरो पर समाप्त नहीं होगी, नहीं होगी। ये बात आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। राइटिंग दोस्तों खराब है पर आप भावार्थ समझिए मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है, वो आपको यहाँ पे समझते हुए चलना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, छह के अभाज्य गुणनखंड किया, इसके अंदर दो गुणा पाँच नहीं मिला, ये नहीं मिला तो यानी कि संख्या कभी भी जीरो पे समाप्त नहीं होगी। इनमें से एन का मान आप कुछ भी रख लीजिए, अनंत रख लीजिए, सौ, पचास, हजार, दो हजार, कोई भी मान रख लीजिए, ये संख्या कभी भी यहाँ पे अंत में इसके जीरो नहीं आएगा। ये हमसे पूछा गया था और ये हमने इस प्रकार इसको बता दिया किस प्रकार आपको क्वेश्चन करना है, ये मैंने आपको बता दिया। इसी प्रकार आपको ये फेयर वर्क है वो करना रहेगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर पाँच हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः इस प्रकार दिया गया है कि व्याख्या कीजिए कि सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह प्लस तेरह और सात गुणा छः पाँच चार तीन दो एक ये गुणा में है प्लस पाँच हमें दिया गया है, ये भाज्य संख्या है तो क्यों है, ये हमें बताना है। कोई भी दोस्तों संख्या भाज्य संख्या कब होती है, ये मैंने आपको अभी बताया था कि अगर कोई संख्या एक और स्वयं से विभाजित होती है ना, वो तो क्या होती है, अभाज्य होती है। एक और स्वयं के अलावा किसी तीसरी संख्या से, अगर किसी तीसरी संख्या से ये संख्या क्या हो जाती है, विभाजित हो जाती है, तब ये क्या हो जाएगी, आपकी भाज्य संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो अब इसको करते हैं हम, यहाँ पे क्या क्वेश्चन नंबर छः है, इसको करते हैं। तो इन दोनों में से क्या करें, कोई संख्या कॉमन ले सकते हैं कि यहाँ पे भी तेरह है और यहाँ पे भी तेरह है, तो हमने क्या कर लिया, तेरह को बाहर ले लिया, तो ये क्या बचेगा, सात गुणा ग्यारह, तेरह तो बाहर आ गया और ये प्लस के अंदर यहाँ पे भी तेरह बाहर आ गया, एक बच गया, यहाँ पे भी एक बचा है, लेकिन गुणा के अंदर एक का गुणा करेंगे तो कोई भी फर्क है नहीं पड़ेगा, ये प्लस में एक है वो हमें रखना पड़ेगा। आगे सोल्व करते हैं तो ग्यारह का गुणा सात से सितहत्तर, एक अठहत्तर, तो यानी क्या हो गया, तेरह गुणा अठहत्तर हो गया। अब तेरह गुणा अठहत्तर है वो एक से तो विभाजित होगा, ठीक है, स्वयं से भी होगा, तेरह तेरह से होगा, अठहत्तर अठहत्तर से होगा। इसके अलावा क्या ये किसी तीसरी संख्या से विभाजित है क्या? जरूर है। ये अठहत्तर के लास्ट में क्या आ रहा है, दो आ रहा है, ये आठ आ रहा है, तो यानी दो से विभाजित होगा, और भी एक कई संख्या है उससे विभाजित होगा, ठीक है। तो हम क्या लिख देंगे कि तेरह गुणा अठहत्तर है, ये संख्या, ये संख्या एक व ये संख्या एक व स्वयं के अलावा, स्वयं के अलावा तीसरी संख्या जैसे किससे विभाजित हो रही है, दो से विभाजित हो रही है, ठीक है, तो यानी तीसरी संख्या से भी विभाजित हो रही है, हो रही है, तो इसलिए आपकी क्या हो जाएगी, एक भाज्य संख्या हो जाएगी। इसके अलावा आप इसके गुणनखंड भी निकाल सकते हैं, ठीक है। जैसे किसी कोई संख्या अगर अभाज्य संख्या तो इसके गुणनखंड दो ही होते हैं, इसके हम गुणनखंड क्या हो जाएंगे, यहाँ पे तीन हो जाएंगे, तो उसी के अकॉर्डिंग भी यह भाज्य हो जाएगी। बात घुमा फिरा के यही आती है, आप अपनी लैंग्वेज में इसको किस प्रकार भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट है वो पता होना चाहिए। अगर कोई संख्या एक और स्वयं के अलावा किसी दूसरी संख्या से और विभाजित हो जाती है तो वो क्या हो जाएगी, आपकी भाज्य संख्या हो जाएगी। यहाँ पे अठहत्तर है वो दो से भी विभाजित हो रहा है, ठीक है। ये आपका यहाँ पे तेरह का भाग इसमें कितनी बार जाता है, छह बार जाता है, तो यानी छह से भी विभाजित हो रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा कि ये भाज्य संख्या हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे लिख दीजिए, इसलिए क्या हो जाएगी, एक भाज्य संख्या। इसी प्रकार इसको करते हैं, इन दोनों में देखेंगे यहाँ पे भी पाँच है और यहाँ पे भी पाँच है, तो इन दोनों में से पाँच को हम कॉमन ले लेंगे, तो ये कितना बच गया आपका सात गुणा छः गुणा चार, पाँच तो हमने बाहर ले लिया, तीन गुणा दो गुणा एक और ये क्या आपका प्लस का एक, ठीक। इन दोनों को हम क्या करेंगे, अब देखेंगे क्या आ रहा है, इसका गुणा करेंगे तो ये बयालीस और ये बारह, बारह का गुणा दो से करेंगे तो ये कितना आ गया आपका चौबीस, ठीक है। बयालीस का गुणा आपको क्या करना है, चौबीस से करना है, तो ये आपका आठ हो जाएगा, सोलह चार बीस, ये आपका दो हो गया, आठ और दस, यानी ये कितना हो जाएगा एक हज़ार आठ और ये कितना है एक हज़ार नौ, और गुणा में क्या आ रहा है आपका पाँच आ रहा है। तो ये संख्या आप यहाँ पे देख लीजिए, ये संख्या है, ये एक हज़ार नौ से भी विभाजित होगी, ये संख्या एक से भी होगी, इसके अलावा इसके गुणा में क्या है पाँच है, तो यानी पाँच से और ये विभाजित होगी, तो यानी ये संख्या क्या हो रही है, ये संख्या आपको इसी प्रकार लिखना है, ये संख्या, ये संख्या एक व स्वयं के अलावा, एक व स्वयं के अलावा पाँच से भी, पाँच से भी क्या होगी आपकी विभाजित होगी, ठीक है। इसके अलावा ये और से भी हो सकते हैं, आप इसको नियम के अकॉर्डिंग चेक कर लीजिए, कम से कम ये एक से होगी, छह से होगी और पाँच से तो होगी ही होगी, ठीक है। तो ये संख्या पाँच से भी विभाजित होगी, अतः ये संख्या क्या है, अतः ये संख्या, अतः ये संख्या एक भाज्य संख्या है, ठीक है। किसका पूछा गया था, इसका पूछा गया था ना, इसके बारे में बात हो रही है, इसको तो हमने इसको सरल रूप लिखा है। तो ये संख्या क्या है, स्वयं से भी विभाजित हो रही है, एक से भी हो रही है और पाँच से भी हो रही है, तो इसलिए क्या हो जाएगी, एक भाज्य हो जाएगी। ये संख्या एक से भी हो रही है, स्वयं से भी हो रही है, इसके अलावा यहाँ पे दो से हो रही है, इसका गुणनखंड एक तेरह भी बन रहा है, तो यानी तेरह से भी हो रही है, छह से भी हो रही है, तो इसलिए भी ये संख्या भी क्या हो जाएगी, एक भाज्य संख्या हो जाएगी। ये आपका क्वेश्चन नंबर छह हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात है, किसी खेल मैदान के चारों ओर एक वर्ताकार पथ यानी एक वर्ताकार रास्ता है गोल। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान में एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए कि वो दोनों एक ही स्थान से एक ही समय में और एक ही दिशा में चलना प्रारंभ करते हैं, तो कितने स्थान बाद वो प्रारंभिक स्थान पर वापस मिलेंगे। क्वेश्चन दोस्तों देखने में बड़ा जरूर है, लेकिन सबसे आसान क्वेश्चन है इन सभी क्वेश्चनों में से, ठीक है। हमें बोला गया एक वर्ताकार पथ है, इसके बार बार ये सोनिया और रवि है वो चक्कर लगाते हैं, वो दोनों एक ही जगह से चक्कर लगाना स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए यहाँ से दोनों ने चक्कर लगाना स्टार्ट किया, एक ही स्थान से करते हैं, एक ही समय से करते हैं और एक ही दिशा में करते हैं, यानी दोनों इस साइड ही दौड़ेंगे, ठीक है, दोनों एक ही टाइम से स्टार्ट होंगे, ठीक है, लेकिन एक तो अठारह मिनट में लगाता है और एक कितने में, बारह मिनट में लगाता है, ठीक है। तो हमसे पूछा गया कि दोनों है ना ये यहाँ पे आके कब मिलेंगे, यानी पहला ये चक्कर है जैसे सोनिया ने स्टार्ट किया और यहीं से रवि ने स्टार्ट किया, रवि बारह मिनट में लगाते हैं, यानी रवि की स्पीड तेज है तो रवि यहाँ पे कितने मिनट में आ जाएगा, बारह मिनट में आ जाएगा, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे सोनिया कितने मिनट में आएगी, सोनिया तो अठारह मिनट में आएगी। फिर रवि यहाँ से निकला, फिर वापस एक चक्कर बारह मिनट में लगा लगाते हैं, यानी दूसरा चक्कर बारह और बारह कितना हो गया, चौबीस पे आ जाएगा। तीसरे चक्कर में भी बारह मिनट और लगेंगे तो तीसरा चक्कर यानी छत्तीस में हो जाएगा। चौथे चक्कर में भी बारह मिनट लगाएगा तो यानी कितने में हो जाएगा, अड़चास में हो जाएगा। सोनिया क्या करेगी, पहला चक्कर अठारह मिनट में लगाती है तो यानी दूसरे चक्कर में भी उसको कितने मिनट लगेंगे, अठारह और अठारह अठारह छत्तीस। तीसरे में भी कितने, अठारह और अठारह मिनट और लग गए, इसको कितना हो गया, तीसरे चक्कर में इसको चौपन मिनट लग गए। यानी रवि को पहले में बारह, फिर चौबीस, फिर छत्तीस, यानी तीसरा चक्कर उसका छत्तीस पे आया। और सोनिया उसका पहला चक्कर अठारह पे आया, दूसरा चक्कर किस पे आया, छत्तीस पे आया। तो वो दोनों किस टाइम पे मिली है, रवि भी छत्तीस मिनट पे यहाँ पे आया छत्तीस मिनट बाद में, और सोनिया भी छत्तीस मिनट बाद में यहाँ पे आया। यहाँ पे छत्तीस मिनट बाद में तीसरे चक्कर में भी यहाँ पे आया और छत्तीस मिनट पे सोनिया अपने दूसरे चक्कर कंप्लीट करने के बाद में यहाँ आती है। तो यानी कि दोनों किस टाइम पे मिले, छत्तीस मिनट पे मिले। यह तो हमें हमने बेसिक तरीके से हमने पता कर लिया, ठीक है। इस क्वेश्चन को हमें किस प्रकार करना है वो भी हम देख लीजिए। हमें क्या करना था, कम से कम वो समय ज्ञात करना था जब ये दोनों यहाँ पे पहली बार मिले, कम से कम कौन सा समय इनको लगा था। तो जब भी बात कम से कम की होती है तो हम क्या निकालते हैं, एलसीएम निकालते हैं, लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल निकालते हैं। किस किस का निकालेंगे, अठारह का और बारह का। सबसे पहले अठारह का निकाल रहे हैं तो इसके अंदर दो का भाग जाएगा, नौ के अंदर तीन का, फिर तीन का, तो यानी अठारह के जो एलसीएम है वो कितना हो जाएगा, दो गुणा तीन गुणा तीन हो जाएगा। बारह का निकाल लीजिए, छः, फिर दो का तीन, फिर तीन, तो यानी कि जो बारह है इसका एलसीएम कितना हो जाएगा आपका, दो गुणा दो गुणा तीन। अब देखना है कि कौन कौन सी संख्या कॉमन है, यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे भी दो, कॉमन उसको एक ही बार लिखेंगे। यहाँ पे भी तीन है, <coughs> सॉरी, यहाँ पे भी तीन है और यहाँ पे भी तीन है, कॉमन को हम एक ही बार लिखेंगे, तीन बार लिख दिया। बाकी कौन कौन सी संख्या बच गई, तीन बच गया तो हमने तीन लिख दिया, और यहाँ पे भी दो बच गया तो यहाँ पे हमने दो लिख दिया। ये क्या करें हम, एलसीएम निकाल रहे हैं।
तो दो का गुणा तीन से करेंगे छः और तीन का गुणा दो से करेंगे छः, तो यानी छः गुणा छः, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा छत्तीस। यानी कि वो है ना छत्तीस मिनट यहाँ से दौड़ स्टार्ट करने के छत्तीस मिनट बाद ये दोनों है ना यहाँ पे इसी स्थान पे क्या करेंगे, वापस मिलेंगे। तो टाइम आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे छत्तीस मिनट हो जाएगा। ये क्या आपका फाइनल आंसर है, तो यानी इसका हमें क्या करना था, एलसीएम है वो निकालना था। होपफुली दोस्तों ये एक्सरसाइज आपको समझ में आएगी, ज़्यादा इसमें आपको कैलकुलेशन है वो करनी थी, ज़्यादा हार्ड एक्सरसाइज नहीं है। मेरी तरफ से एक्सरसाइज कंप्लीट है, आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट है वो जरूर कर देना। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो करेंगे, तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।